जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही परिवार में। और आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे non perfect square root निकालना। बोलेगा यह क्या होता है, तो जो आप देखें थंबनेल पे वही होता है। यानी कहने का मतलब है कि किसी भी संख्या का non perfect square root कैसे निकाले। तो बोले कि नॉन परफेक्ट का मतलब क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं कि रूट के अंदर यदि 16 लिखा हुआ है तो आप इसका आंसर देंगे 4, क्योंकि इसके रूट अंडर में चार गुने चार या दो गुने दो गुने दो गुने दो लिखेंगे और इसका आंसर आएगा 4। लेकिन अगर हम 15 कर दे तो आप आंसर नहीं दे पाएंगे, नहीं ना दे पाएंगे। 13 कर दे नहीं ना दे पाएंगे, 47 रहेगा तो नहीं दे पाएंगे ना। तो इसके लिए मैंने नियम क्या बनाया है, यह नियम है कि दी गई संख्याओं को, यह मैंने नियम को लिख दिया है, लेकिन इसका यूज आपको नहीं करना है हमेशा पढ़ के। मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा कि इतना भी आपको करना नहीं है, सिर्फ आपको पढ़ने के लिए दिया गया है, नियम को समझने के लिए, बाकी इसमें कुछ नहीं रखा है। मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा, इस नियम को पढ़े बिना भी आप बना सकते हैं। लिखा गया है कि दी गई संख्या को संख्या के लगभग वर्गमूल से विभाजित करें। यानी कि नियम क्या कहता है, तो नियम कहता है, पहले नियम को समझ लीजिए, उसके बाद हम नियम पे चल भी सकते हैं और नहीं भी चल सकते। थोड़ा हम आगे पीछे कर देंगे, डायरेक्ट बन जाएगा, मतलब उसी को हम थोड़ा चेंज कर देंगे रास्ता को। लेकिन परफेक्ट नियम क्या बोलता है कि दी गई संख्या को संख्या के लगभग वर्गमूल से विभाजित करें। यानी कि दी गई संख्या अगर रूट तेरह है, दो रूट तेरह, तो आपको क्या करना पड़ता है कि दी गई संख्या को मतलब 13 को इसके लगभग वर्गमूल से विभाजित करना है। तो लगभग वर्गमूल से आप विभाजित करेंगे तो कितना से, 4 से। कहिए कि 4 कैसे होगा हमें बताइए लगभग। देखिए 13 के हम 3 स्टेप आगे बढ़ेंगे तो 16 आएगा, 16 के वर्गमूल 4, और 13 से हम 4 स्टेप पीछे आएंगे तब इसका वर्गमूल 3 आएगा। तो 4 स्टेप आप पीछे आने भला है कि 3 स्टेप आगे जाने में, बोले कि 3 स्टेप आगे जाने में जहां पे नजदीक पड़ेगा, यानी कि इसका वर्गमूल हो गया 4। अब डिवाइड करेंगे ना तो इसका आंसर क्या आएगा,
तो बोला कि सर चार तिहाई बारह बच गया एक, यानी कि चार दूना आठ, चार पचे बीस। नियम आया कहता था विभाजित करने के बाद भाजक और भागफल, भाजक और भागफल, तो भाजक और भागफल क्या लिखा गया है, तो भाजक इसमें कितना हो जाएगा, तो भाजक हो जाएगा चार और भागफल कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट टू फाइव, यानी कि भाजक चार प्लस थ्री पॉइंट टू फाइव का औसत निकालना है, यानी कि दो से डिवाइड, ये कहता है नियम। लेकिन मैं बताऊंगा इतना नहीं करते हुए भी आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, बात यही लिखाएगा, लेकिन आपको इतना नहीं लिखना है, डिवाइड नहीं करना है, एक ही बार डिवाइड करना है आपको पूरे क्वेश्चन में। अब यहाँ से आप कर सकते हैं चार तीन सात दशमलव दो पाँच, ये सात दशमलव दो पाँच हो गया, डिवाइड करेंगे दो से, डिवाइड दो से करेंगे तो यहाँ पे काटेंगे आप
दो तिहाई छः, दो छक बारह और दो दूना चार, और बच गया तो दो दूना चार, एक पर जीरो, दो चौके आठ से करेंगे। यानी कि दशमलव आप कहाँ पे इसमें लगाते, बोले कि दशमलव के बाद 2 अंक है तो दशमलव से पहले 2 अंक होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे 3.62 पे आप दशमलव लगाते, यानी कि लगभग 3.62 या 63 हो जाएगा।
लेकिन कहिए कि सर ये इतना काहे करेंगे, आप बताइए, अभी डिवाइड करवाएं फिर प्लस करवाएं फिर दो से भाग करवाएं, इतना करने का मेरे पास समय नहीं है, कुछ कम कीजिए, आसान कीजिए। तो मैं बोलूँगा आपको कम करने का तरीका मैं बता रहा हूँ, घबराइएगा नहीं। आपको इतना कुछ नहीं करना था, नियम वही रहेगा, लेकिन हम थोड़ा इसमें और शॉर्ट कर दिए। शॉर्ट क्या किए, एकदम ध्यान से सुनिए, वीडियो में पूरा बने रहिए और इसको उठा के हम अलग रखते हैं और इतना ही आंसर आपको अगली बार भी आएगा, तो टेंशन नहीं लेना, इसको करते हैं छोटा रखते हैं इधर। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। यह किसके लिए हम लिखे हैं, सो यह लिखे हैं इसके लिए, ये इसके लिए, यह है इसका एक सॉल्यूशन। दूसरा सॉल्यूशन मैं आपको क्या बताने जा रहा हूं, आपको क्या करना है, इसका वर्गमूल लगभग कितना होगा, लगभग बोलेंगे चार, कर देना है प्लस चार प्लस, देखिए यहाँ पे चार प्लस किए थे ना, और 3.25 किसके बदले में हम लिख रहे हैं, बोले कि 3.25 आप तेरह बटे चार के बदले लिख रहे हैं, तो हम डायरेक्ट लिखेंगे तेरह बटे चार और डिवाइड कर देंगे डायरेक्ट दो से। क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे दो से। पहले तसल्ली से आपको समझना जरूरी है, घबराएंगे बिल्कुल नहीं। अगर आप पाँच मिनट समय नहीं दे सकते हैं, समझिए कि आपको सीखने का मन नहीं है। ये कर दिए। अब देखिए आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ से आप जानते होंगे बिल्कुल कि चार चौक सोलह और सोलह में तेरह जोड़ देंगे, सोलह में तेरह जोड़ देंगे कितना हो जाएगा उनतीस। तो आप लिखेंगे ऊपर में उनतीस, डिवाइड करेंगे और नीचे वाला जो चार है ये इसके साथ आ जाएगा गुना में, यानी कि चार दूना आठ, उनतीस में आठ से डिवाइड कर दीजिए। इतना तो आप कर लेंगे। अब तो आपको कहीं नहीं करना है, दशमलव शून्य में डिवाइड हो गया। आंसर निकालिए ना आप, कटिंग कुटिंग कीजिए, इसमें आप एक्सपर्ट है। आठ के पहाड़ा में बोले सर जी आठ के पहाड़ा में आठ त्रिक चौबीस, बच कितना जाएगा, बोलेगा सर जी पाँच, दशमलव देंगे, पाँच पे जीरो यानी कि आठ छह अड़तालीस, बच जाएगा दो, दो पे जीरो यानी कि आठ दूना सोलह। आया कि नहीं आया, थ्री पॉइंट सिक्स टू ही तो आया है, यानी कि ऑप्शन आपका ये सही है, एक ही आंसर है, ऑप्शन इसमें है ही नहीं, मजाक किए हैं। इसको भी आप निकाल सकते हैं सैंतालीस को ही। कैसे निकालेंगे, सैंतालीस लिखा हुआ है तो सैंतालीस में हम दो जोड़ेंगे, सोचने वाली बात है, सैंतालीस में हम दो जोड़ेंगे उनचास आएगा, इसका वर्गमूल हम निकाल लेते हैं और इसे बहुत पीछे आना पड़ेगा ना, तो सबसे नजदीक हमको उनचास पे जाना है, यानी कि इसका वर्गमूल लगभग कितना होगा सात, प्लस करेंगे, कर दिए सैंतालीस बटा सात, जो अंदर में है उसमें डिवाइड कर देंगे सात से और डिवाइड कर देना आपको दो से, इतना कर लेंगे आप। अब क्या करना होता है अगला स्टेप आपको पता हो गया ना कि सात को सात से मल्टीप्लाई, सात सत्ते उनचास, उनचास में सैंतालीस जोड़ देंगे छियानवे, यानी कि आप लिखेंगे ऊपर में छियानवे, कितना लिखेंगे छियानवे, इस कलर से आपको नहीं दिखता होगा तो आप लिख देंगे छियानवे, तो लिख दिए छियानवे, डिवाइड ये सात नीचे आ जाएगा गुना में, दो सत्ते चौदह, बस यही करना था आपको। अब चौदह के पहरा पढ़ दीजिए ना, चौदह के पहरा पढ़ेंगे, इसको काटेंगे तो यह कितना आ जाएगा, चौदह छक चौरासी यानी कि छः दशमलव बच गया कितना बारह, बारह पे जीरो यानी कि चौदह आठ बहत्तर से छः दशमलव आठ और बच गया आठ यानी कि चौदह पच्चीस सत्तर, सिक्स पॉइंट एट फाइव। आ गया आंसर आपका परफेक्ट, बोलेगा हाँ सर आ गया। बस इतना ही करना होता है। तो नेक्स्ट पेज हम करते हैं और नेक्स्ट पेज में बनाते हैं जो हम रूट सोलह से नीचा बताया था आपको, रूट पंद्रह का कैसे निकालेंगे उसका भी कोई भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, किसी को भी आप लिख के निकाल सकते हैं। ऐसा नहीं कि हम जो बताएं उसी को निकाल सकते हैं। रूट पंद्रह क्या करना है, पंद्रह के लगभग में बोलेंगे चार, वर्गमूल पंद्रह में डिवाइड करेंगे चार से, बटा कर देंगे दो, चार चक सोलह, सोलह पंद्रह बोलेंगे इकतीस, या चार नीचे आ जाएगा चार दूना आठ, आठ के पारा पढ़ देंगे, आठ तिरिक चौबीस, बच गया सात, सात जीरो अट्ठी अट्ठी चौसठ, छः जीरो आठ सत्ते छप्पन, बात खत्म, थ्री पॉइंट एट सेवन। उम्मीद है सारे क्वेश्चन आप बना लेंगे। तो मैं आपको एच डब्ल्यू में लिख देता हूं, यानी कि आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है root under twenty one comma root under ninety seven, ये दोनों का मान आप बताएंगे कि कितना आंसर होगा इसी तरीका से। उम्मीद है कि आप मेथड समझ गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, सबसे हट के रहा होगा जरूर, पक्का सबसे हट के रहा होगा, आप जरूर मिला लीजिएगा किसी न किसी से हट के रहा होगा। तो चलिए वीडियो प्यारा लगा है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर करना नहीं भूलिएगा, यह आपका काम है, मेरा काम था कर दिए। अभी लाइक कीजिए, अभी सब्सक्राइब कीजिए और अभी आगे किसी न किसी के यहाँ भेज दीजिए। अब उस पर डिपेंड करेगा, वो देखेगा नहीं देखेगा, आप तो सीख गए। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, शुक्रिया, love you, bye, take care.